हेलो एवरीवन, आज हम कई सारे गुड न्यूज़ लेकर आए हैं आपके लिए, खासकर जो स्टूडेंट जिनका सिलेक्शन इस बार Jamia Millia Islamia में हो चुका है या फिर अभी जिनका सिलेक्शन होगा, आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिएगा। फ़ायदा आपका होने वाला होगा क्योंकि रिसेंट में जितने भी updates आए हुए होते हैं Jamia का, वो सारा यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम पता चल जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट लगा मैंने वो बताया। पॉइंट नंबर वन में यह है कि जो स्टूडेंट 2024 में एडमिशन Jamia में ले चुके हैं उनका नोटिस ये आया है अभी कि 2024-5 में जो है क्लासेस का जो कमेंसमेंट होने का जो स्टार्टिंग डेट जो रखा गया है वो अगर आप देखेंगे यहाँ पे, जैसे एडमिशन फॉर्मेलिटी जो फॉर्म आया था वो फैब के आसपास में आया था, तो ये फॉर्म के आसपास का टाइम था। एडमिशन क्लोजिंग जो डेट इन्होंने रखा है थर्टी फर्स्ट जुलाई रखा है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये नोटिस आएगा इसका और लेट होगा, मतलब एक्सटेंड किया जाएगा, क्योंकि अभी देख रहे हैं कि कई सारे कोर्स का तो रिजल्ट ही नहीं आया है। तो ये एक हर साल एक डेडलाइन निकालते हैं जो इस बार भी निकाले, लेकिन इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपका एडमिशन अगस्त तक एटलीस्ट चलेगा ही चलेगा, लेकिन ये कि ये नोटिस निकालेंगे उसके बाद। खैर आप घबराइए नहीं, फिलहाल अपने रिजल्ट आने का इंतजार कीजिए, आप किसी भी कोर्स में दिए हैं। लेकिन फ्रेश बैच फर्स्ट बैच जो स्टार्ट होने वाला है इस बार का, वो फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। तो अभी जितने भी कोर्स का रिजल्ट आया है, जिनका एडमिशन हुआ है, उनका क्लासेस कब से स्टार्ट हो रहा है, तो उनका क्लासेस जो है Jamia ने अपने एतवार से फर्स्ट अगस्त का रखा है। चाहे वो पॉलिटिकल का हो, UG कोर्स का हो, पीजी कोर्स का हो, या फिर Diploma वाले भी स्टूडेंट हो, इन सभी का हो फुली फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट होगा। लेकिन उससे पहले आपको पता चल जाएगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसा कर सकते हैं कि अगर आपको लगता है कि भाई क्लास स्टार्ट हो गया तो आप अगस्त के फर्स्ट वीक में आप कॉलेज चले आइएगा, ठीक है, जो भी स्टूडेंट। और वैसे भी स्टार्टिंग में तो आपको बाहर ही रहना पड़ेगा, या अभी हॉस्टल तो मिलेगा नहीं, तो इस केस में आपको अगस्त के फर्स्ट वीक में आ जाएगा और डायरेक्ट क्लास ज्वाइन कर लीजिएगा। तो क्लास का चीज़ें समझ में आ गया, आपने एडमिशन ले लिया है अच्छे से। अच्छा, अब एडमिशन जब लिए थे, जैसे ये पहला अपडेट मैंने दे दिया कि आपकी क्लास कब से स्टार्ट हो रहे हैं और आगे क्या क्या होने वाला है, मैं बता दूँ तो फर्स्ट अगस्त से आपका क्लास स्टार्ट होगा। आपका इस बार का जो सेमेस्टर एग्जाम जो होगा वो दिसंबर में होगा, दिसंबर के फर्स्ट वीक से ये पूरा दिसंबर जो होगा आपका सेमेस्टर एग्जाम चलेगा। विंटर वेकेशन 25 दिसंबर से 12 जनवरी तक रखा गया है, यानी कि ज़्यादा दिन में नहीं है, दस से आठ दस दिन का आस, आठ दस नहीं बल्कि यहाँ पे तो छः ही दिन, बट नॉर्मली आठ दस दिन हो जाता है। फिर अगर by the way second year की बात, सॉरी सेकंड सेम की बात करें तो सेकंड सेम के जो क्लासेस है पंद्रह जनवरी मानकर चलिए स्टार्ट होगा और आपका मई तक ये क्लास चलेगा। उसके बाद फिर सॉरी आपका वो क्लासेस चलते रहेंगे, लेकिन मई में जो है ये एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे, मई के आसपास में ही करा लिया जाता है, मतलब अप्रैल तक क्लास चलेंगे, मई में एग्जाम्स हो जाएंगे, ठीक है। एंड uh, फिर uh, जो आपका नेक्स्ट जो एकेडमिक स्टार्ट होना, मतलब नेक्स्ट सेकंड ईयर जो स्टार्ट होगा वो आपका सिक्सटीन जुलाई से, जैसे अभी uh, जो ऑलरेडी Jamia में पढ़ रहे हैं उनका क्लास सिक्सटीन जुलाई से स्टार्ट हो रहा है, ये हो गया है। तो आपका जो नए स्टूडेंट है, जो नए एस्पिरेंट है, वो समझ लीजिए कि आपका क्लास कब से स्टार्ट हो रहा है, कब आपका एग्जाम होगा, कब आपका सेमेस्टर होगा, कब आपका छुट्टी होगा, ये क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं। इन्होंने अर्जेंट बेस पे Jamia में जिस भी कैंडिडेट्स का बीटेक में एडमिशन मिला है उनको ये कहना चाह रहे हैं कि जिस भी स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, और नेक्स्ट अगर हम बात करें जैसे कि जो स्टूडेंट जिनका AMU के बीटेक में हुआ था और बीटेक में होने के साथ साथ अगर आपका रेगुलर से सेल्फ फाइनेंस, जैसे मान लिया आपने अपग्रेड डाला था, तो अगर आपका रेगुलर मिला था और मान लिया अगर सेल्फ फाइनेंस मिल चुका है तो उस केस में आपको जाना पड़ेगा, एडमिशन फ़ी पे करना पड़ेगा। और उसका डेट 19 जुलाई, 22 जुलाई, 23 जुलाई आपको टाइम दिया है। मतलब किन स्टूडेंट का है, जिस कैंडिडेट्स का मान लिया एडमिशन मिला Jamia में रेगुलर कोर्स में, पर उसने अपग्रेडेशन का फॉर्म, अपग्रेडेशन पे I want to upgrade my branch पे लिख दिया था, तो अगर अपग्रेड होने के बाद आपको अगर सेल्फ फाइनेंस मिल चुका है, ऐसे में आपको Jamia जाना पड़ेगा। जिसको ऐसा नहीं हो उनके साथ कोई दिक्कत नहीं है। फिर कह रहा है कि अगर मान लीजिए पॉइंट नंबर ट्वेंटी पे कह रहा है कि अगर आपका सिलेक्शन हुआ था Jamia में और मान लीजिए आपका जो है सेल्फ फाइनेंस और आपने एडमिशन अगर नहीं लिया तो इस केस में आपका एडमिशन कैंसिल हो गया है, ठीक है। अब ये कहना चाह रहा है कि अगर मैं बाय the way आपका सेल्फ फाइनेंस, समझिए अगर आपका सेल्फ फाइनेंस मिला था और सेल्फ फाइनेंस से अगर रेगुलर मिल चुका है, उस केस में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। उस केस में आपका जो डीन है, एचओडी जो है, वहाँ चले जाइएगा। जब आपका क्लास स्टार्ट होगा, एडमिशन जब क्लोज हो जाएगा तो उसके बाद जाइएगा तो आपका वो पैसा रिफंड कर देंगे, ठीक। तो ये बीटेक वालों का था अपडेट। बाकी क्लासेस को लेकर मैंने बता दिया। अब नेक्स्ट पे आते हैं। अब थोड़ा मैं हॉस्टल फॉर्म को लेकर बता दूँ। Jamia में 2024 में चाहे वो बॉयज़ हो या गर्ल्स हो, जिनका भी एडमिशन हुआ है, जाहिर सी बात है आप हॉस्टल के लिए, आप हॉस्टल के लिए चाह रहे होंगे भाई हॉस्टल मुझे मिल जाए। आ, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा कि नॉर्मली उस कैंडिडेट्स को 80% चांस है, 90% चांस है कि हॉस्टल मिल जाएगा जिसका 80 प्लस रिजल्ट होगा, बॉयज़ हो या गर्ल्स हो, चांसेस ज़्यादा है। आ, दूसरा ये कि गर्ल बॉयज़ का सीट्स कम है हॉस्टल में, इसलिए बॉयज़ का ये नहीं कह सकते कि आपको मिल ही जाएगा। हाँ, अगर आपका मेरिट अच्छा है तो आप उम्मीद रख सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आपको मिल जाए। गर्ल्स को नॉर्मली मिल जाता है, बट गर्ल्स में भी ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट गर्ल्स को मिल ही जाता है हॉस्टल, ऐसे भी नहीं है। मगर हाँ, गर्ल्स का सीट्स वहाँ पे ज़्यादा है तो नॉर्मली हो ही जाता है, पर उसमें भी मेरिट मैटर करते हैं। जिसका भी ट्वेल्थ में 80 प्लस है, 75 प्लस है, खासकर गर्ल्स का उनका प्रोबेबिलिटी है, उससे कम अगर है तो फिर चांस कम है थोड़ा। रहा सवाल फॉर्म को लेकर, तो फॉर्म आपका फिल होना स्टार्ट होगा फर्स्ट अगस्त से और लास्ट डेट है सिक्सटीन अगस्त तक का फॉर्म सबमिट करने का। लेकिन कहेंगे फॉर्म कैसे फिल करना होगा हमें, तो उसके लिए मैं बताना चाहूँगा कि जो भी स्टूडेंट, चाहे वो बॉयज हो या गर्ल्स हो, सबसे पहले जिस भी डिपार्टमेंट, जिस भी कोर्स में आपका एडमिशन हुआ है, वहाँ जाकर आप अपना आईडी नंबर लीजिएगा। कहिएगा सर मुझे स्टूडेंट आईडी नंबर दे दीजिए। आप ये मत बोलिए कि स्टूडेंट आईडी कार्ड दीजिए, आप कहिएगा सर मुझे स्टूडेंट आईडी नंबर दे दीजिए। वो आठ डिजिट या नौ डिजिट का एक नंबर देंगे, वो नंबर को लिख लीजिएगा, उसका फ़ोटो ले लीजिएगा। उसके बाद आपने जो Jamia में फॉर्म फिल किया है जिस ईमेल से, वो ईमेल और आईडी, इन दोनों से ही दोनों चीज़ें आपके पास होंगे, तभी आप Jamia के हॉस्टल का फॉर्म फिल करेंगे। कैसे फिल करना है, जब जिस दिन फॉर्म फॉर्म लाइव होगा हम आपको आ, कैसे फिल करना है उस पर हम वीडियो बना देंगे। इतना चीज़ समझ में आ गया। तो सबसे पहले बॉयज हो गर्ल्स हो, अपने डिपार्टमेंट जाकर के स्टूडेंट आईडी नंबर एसेस कीजिए। अब थोड़ा हम आपके स्पोर्ट्स के एडमिशन के बारे में बता दें। जिस भी स्टूडेंट ने Jamia में खासकर नाइन्थ और एलेवेंथ में स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू फॉर्म अप्लाई किया था, इनका स्पोर्ट्स ट्रायल का डेट आ चुका है। जो भी स्टूडेंट फॉर्म अप्लाई किए थे, हॉकी का इन्होंने 27 जुलाई रखा है, फुटबॉल का भी 27 जुलाई ही रखा है, लेकिन टाइमिंग अलग अलग है। क्रिकेट का 29 जुलाई रखा है और बास्केटबॉल का भी 29, लेकिन टाइमिंग अलग अलग है। ये Jamia के कैंपस में जाना पड़ेगा, Jamia के ग्राउंड में जाना पड़ेगा, वहीं पे ही आपका स्पोर्ट्स ट्रायल होगा, देन आपको स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू एडमिशन मिलेगा। तो याद रखिए जो भी स्टूडेंट Jamia में स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू फॉर्म अप्लाई किए उनको जाना पड़ेगा। ये हो गया स्पोर्ट्स के updates. इसके अलावा अभी ऐसा हुआ था कि इसने जो है जैसे फॉरेन नेशनल एनआरआई के जो स्टूडेंट है इनके फॉर्म अप्लाई करने का डेट बढ़ा दिए थे। साथ ही इस इस बार जो है जैसे चलिए पहले तो थोड़ा सा दिखा देते हैं, यूनिवर्सिटी लेवल पे जो स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू फॉर्म अप्लाई होते हैं उसका डेट भी इन्होंने एक्सटेंड करा था। तो इसका अगर हम बात करें, इस बार कुछ चीज़ ऐड भी किया था। ट्वेंटी जुलाई है लास्ट डेट फॉर्म अप्लाई करने का स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू, अलॉन्ग विथ आप अगर weight lifting, power lifting, body building, इन सब में अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो तो Jamia के UG कोर्स या पीजी कोर्स में आपको स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू एडमिशन मिलेगा। इसके अलावा और भी है जैसे बास्केटबॉल, क्रिकेट वो है ही, लेकिन इस बार तीन और चीज़ें ऐड हुए हैं। इसके साथ साथ एक चीज़ ये भी हुआ है कि इस बार जो है बी एल एल बी में भी स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू एडमिशन मिलेंगे। तो जो स्टूडेंट जिनका स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है वो बी एल एल बी में ज़रूर अप्लाई करें। ये स्पोर्ट्स कोटा का जो सीन था उसके बारे में मैंने समझा दिया। एक चीज़ और, इस बार जिन स्टूडेंट का Jamia में सिलेक्शन हुआ है, हर साल ऐसा होता था कि आपको एंटी रैगिंग के लिए सर्टिफिकेट देना पड़ता था, अभी इस बार आपको देने की ज़रूरत नहीं है। इस बार आपको करने, क्योंकि एंटी रैगिंग के लिए आपको प्राइवेट किसी थर्ड पार्टी से पकड़ कर पैसा खर्च करके बनाना पड़ता था, पर इस बार जो एंटी रैगिंग का आपको कोई चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा, आप खुद से ही अप्लाई करेंगे। मैं आपको बता दे रहा हूँ कहाँ करना है, बस बाकी हमने कैसे फिल करना है उस पर हमने वीडियो बनाया है, उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा। आप सिंपली गूगल पे जाकर एंटी रैगिंग सर्च कर लीजिएगा, इस तरीके का टॉप पे लिंक आएगा, आपको इस लिंक पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। आने के बाद इस टाइप का डिटेल्स हो करेगा, यहाँ पे थ्री लाइन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। बाकी यहाँ पे आने के बाद इस तरीके का अंडरटेकिंग का ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे रजिस्टर का बटन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे इस तरीके का डिटेल आ जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये बेसिक डिटेल फिल करना होगा सारा। यहाँ पे सॉरी सारा नहीं बल्कि आप यूनिवर्सिटी में आपका सिलेक्शन हो, यहाँ पे यूनिवर्सिटी सेलेक्ट कर लीजिएगा। और कैसे बनाना मैंने वीडियो बनाया है, आप हमारे यूट्यूब के वीडियो हिस्ट्री पे जाकर जो गुड न्यूज़ के नाम से मैंने वीडियो बनाया था ना, देखिएगा गुड न्यूज़ के नाम से एक वीडियो बनाया है, उसको देख लीजिएगा पूरा, आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। तो देखिए आज का जो अपडेट है मैंने दे दिया। अगर इनके आपका इस बार सिलेक्शन नहीं हुआ है Jamia में, नेक्स्ट ईयर के लिए आप अगर आप प्लान कर रहे हैं तो आप हमारे साथ तैयारी कीजिए, हम आपकी तैयारी बहुत अच्छे से करा देंगे। इस बार ऑलमोस्ट अभी जैसा का डेटा आ रहा है मेरे पास 55 प्लस स्टूडेंट का सिलेक्शन AMU Jamia में, खासकर बैचलर कोर्स में। तो अगर आप भी चाहते हैं कि हमारा भी ड्रीम यूनिवर्सिटी AMU Jamia जहाँ से हम पढ़ाई करें, अगर आप चाहते हैं Jamia के B honours political science, B S W, B B com, mass media, तो हम फ्रेश बैच जो है 25 जुलाई से स्टार्ट कर रहे हैं, आप ज्वाइन कीजिए। Thank you.